नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज बात करेंगे Bitgert की। कुछ नए नए अपडेट्स निकल के आए हैं, क्या वो हमारे काम के हैं या नहीं है, उनके बारे में बात करते हैं। दूसरा, आपके लिए थोड़ी सी ये यहाँ पर मार्केट थोड़ी सी आपको दाना डालेगी, मतलब आपको फंसाएगी। थोड़ा सा यहाँ पर अलर्ट रहिए, कैसे फंसाएगी वो भी बताता हूं, और बीटीसी क्या करने वाला है उस पर चर्चा करेंगे, और बाकी Voltinu और bone क्या कुछ हो सकता है या नहीं हो सकता है। चलो वन बाय वन कवर करते हैं। पहले लेते हैं Bitgert को। भाई देखिए, मैं एक शॉर्ट में आपको सीधा सीधा बोलूं तो इनको ट्वीट करके बोलिए, Telegram पर जैसे भी करना है, इनको कमेंट छोड़िए कि भाई लॉलीपॉप नहीं चाहिए। बहुत क्लियर कट बोलो, लॉलीपॉप नहीं चाहिए। अब मैं क्यों बोल रहा हूं ये, चलो बताता हूं। इन्होंने अभी एक रिसेंटली, अभी जस्ट अभी उन्होंने एक अनाउंसमेंट किया है कि हम बहुत जल्दी तीन सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लिस्टिंग लेने वाले हैं, यानी करने वाले हैं। भाई ठीक है, आप करने वाले हो, बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, लेकिन जो आप हमें पहले से एक लॉलीपॉप दे रहे थे कि भाई tier one exchange, tier one exchange listing, वो कहां गई, उसका कोई अता पता है? आप भूल गए या हम भी भूल गए? हम तो नहीं भूले, आप भूल सकते हो। अब आपको करना यह है कि पहले तो इनसे ये तीन तो अभी गड्ढे में डालो, पहले इनसे जो टीयर वन एक्सचेंज की लिस्टिंग की जो इन्होंने बहुत पहले से घोषणा की हुई है, उसके लिए आप कमेंट्स कीजिए इनके Telegram ग्रुप पे जाके। बहुत जरूरी है, क्योंकि लड़ाई हमें खुद लड़नी पड़ेगी। क्योंकि ये तो ऐसा सोचते हैं बस हमने झुंझुना दे दिया, ये बैठ के बजाते रहेंगे। भाई क्यों बजाएंगे? इसलिए ये काम अब हमें खुद को करना पड़ेगा। इनके कमेंट सेक्शन में आप ये छोड़िए कि भाई यार तीन तो आप अपने घर में रखो, अभी तीन नहीं चाहिए। पहले आप ये जो आप पहले से बोलते आ रहे हो कि टीयर वन एक्सचेंज लिस्टिंग, पहले वो लेके आइए, उसके बाद तीन लेके आना। पहले हमें ये चाहिए, ये झुंझुनाबाजी नहीं चाहिए कि आप बोल दिए और फिर मुकर गए, बोल दिए फिर मुकर गए। नहीं भाई, ये नहीं चलेगा। आप जब चारों तरफ से रूल रेगुलेशन बन रहे हैं, सख्तियां हो रही हैं, तो भाई हम भी अपने हक की लड़ाई लड़ेंगे। केवल आपके हाइप बनाने पे हाइप नहीं बनेगी, बहुत क्लियर कट। तो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, Bitgert के कमेंट सेक्शन में आप जहां भी कर सकते हैं, चाहे मेल कीजिए, चाहे Twitter पे कीजिए, चाहे Telegram पे कीजिए, जहां भी करना है ट्वीट कीजिए, इनको कमेंट कीजिए कि भाई पहले आप हमें टीयर वन एक्सचेंज लिस्टिंग दो, जो आपने पहले से घोषणा कर रखी है, पहले वो चाहिए, उसके बाद बताना कि ये तीन और कौन सी हैं। नहीं तो ये क्या करेंगे, इन तीन में ही कहीं हो सकता है इसको भी शामिल कर दें। ये सोच रहा है कि जनता बेवकूफ है, नहीं भाई ये सब नहीं चलेगा, ठीक है। तो आपके लिए टास्क है, टास्क नहीं है ये आप ही का काम है, क्योंकि ये तो बेवकूफ समझ रहा है। तो ये चीज थोड़ी सी आपको करनी पड़ेगी। देखिए किसी भी टोकन में अच्छा होता है तो मैं अच्छा ही बताता हूं, लेकिन खिंचाई करने से भी नहीं चूकता मैं।
ये बेशक मैं इसके कई बार इसको बहुत वीडियो बनाए, इसके अच्छा होता है तो अच्छा भी बोलता हूं, लेकिन यहां ये बात मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आई इनकी कि आपने इसको हमें जो है एक इनका और एक सरप्राइज भी था, वो भी कहां चला गया, उसका भी अभी तक कुछ अता पता नहीं है। तो आप ये दो के लिए ट्वीट जरूर कीजिए। एक वो सरप्राइज भी बोल रहे थे वो क्या था, क्या आने वाला था, अभी तक तो नहीं आया। दूसरा टीयर वन एक्सचेंज लिस्टिंग, इनके लिए आप ट्वीट कमेंट जो कर सकते हैं, बेशक आपको ये ब्लॉक कर दे कर दे, लेकिन इसके लिए पहले आप लड़ाई लड़िए, तीन एक्सचेंज लिस्टिंग बाद में देखेंगे क्या आई। ये बेवकूफ बनाया जा रहा है कि केवल हाइप क्रिएट की जा रही है, तो भाई ऐसी हाइप नहीं चाहिए। ये आपके लिए टास्क है Bitgert के लिए कि भाई Bitgert वालों सुधर जाओ, नहीं तो फिर लड़ाई लड़नी आती है। बहुत अच्छा रहेगा कि आप अपने जिस जो आपने एक वैल्यू बना रखी है उसको बना के रखिए। अगर आप यूं ही लॉलीपॉप देंगे तो फिर जनता आपके साथ नहीं रहेगी, बहुत क्लियर। तो इसलिए ये आप चूकिएगा नहीं, आपको जरूर करना है क्योंकि आपकी ही लड़ाई है। फिलहाल Bitgert का प्राइस चल रहा है रुपए में बताऊं तो zero point four time zero three five की सीरीज में, डॉलर में जो है six time zero four three की सीरीज में, काफी नीचे आ गया है। ये तो अपनी बाइंग कर भी रहे हैं, लेकिन हमें झुंझुना दे रहे हैं कहीं ना कहीं। तो आप यहां पर थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए अब, क्योंकि जब इस तरीके से बेवकूफ बनाया जाए तो खुद को ही अलर्ट होना पड़ता है, तो वो चीज आपको करनी पड़ेगी। Volt inu के बारे में आपने पूछा कि Volt inu में सर क्या करना चाहिए। देखिए साहब, अभी मैं तो यही कहूंगा कि होल्ड कीजिए, ज्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि यहां से सेल करने का कोई मतलब नहीं बनता है। आप प्रॉफिट देखिए ऑलरेडी ले चुके हैं, मैं ये नहीं कहता आपने प्रॉफिट नहीं लिया, और नहीं लिया है तो वो फिर आप लालच में मारे गए। मैं तो समय समय पर प्रॉफिट इसीलिए बुक कराता हूं, जिन्होंने नहीं लिया है वो फिर देखिए उनका अपना लालच है, तो उनको जैसा ठीक लगता है वो कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं जिनके लिए होल्ड के लिए बोल रहा हूं वो अभी भी लॉस में नहीं है। जिस प्राइस पर अभी ये चल रहा है रुपए में three time zero one two की सीरीज में और डॉलर में आपका five time zero one five की सीरीज में, अभी इसका जो प्राइस है लगभग उसी रेंज पर है जहां पर हमें कोई ना लॉस ना प्रॉफिट उस रेंज में है। तो आप होल्ड कीजिए, नो प्रॉब्लम। लेकिन जिन्होंने प्रॉफिट बुक नहीं किया उनको भाई जैसा ठीक लगता है आप कर सकते हैं। क्यों? आप लालच में कहीं ना कहीं ज्यादा जल्दी करोड़पति बनने के चक्कर में <laughs> तो वो भाई आपका अपना डिसीजन हो सकता है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। BONE के बारे में भी कि सर BONE में क्या करना चाहिए, होल्ड, बहुत क्लियर कट होल्ड। बेशक SHIBARIUM का बीटा वर्जन कोई मतलब नहीं था उसका, वो भी केवल एक हाइप क्रिएट करने वाली बात है, लेकिन आएगा तो जरूर SHIBARIUM। हमने तो सोचा ही वही है कि BONE को क्यों किया है, लिया है, केवल इसीलिए लिया है कि हमको SHIBARIUM का वेट है, ना कि ये ईटा वर्जन बीटा वर्जन इनको नहीं चाहिए हमें, हमें SHIBARIUM चाहिए। तो SHIBARIUM जब भी आएगा इसको कोई नहीं रोक सकता बूम करने से। शिबाइनू का क्या होगा वो तो ज्यादा नहीं कह सकते, लेकिन इसको कोई नहीं रोक सकता बूम करने से। तो इसलिए BONE वाले भी होल्ड कर सकते हैं, अगर उनका मन करता है सेल करना है तो आप कर सकते हैं। ये देखिए जो भी मैं बता रहा हूं ये मेरा अपना ओपिनियन है, जो मैं फॉलो करता हूं वो चीज आपके सामने रख देता हूं।
आपका दिल करता फॉलो कीजिए, आपका नहीं दिल करता तो जैसा आपको ठीक लगता है वैसा कीजिए, क्योंकि मैं आपका कोई financial advisor नहीं हूं, मैं फोर्सली कोई आपसे कुछ करने के लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं केवल अपना ओपिनियन आपके सामने रख देता हूं, भाई मैं ऐसा कर रहा हूं, तो आपको अगर ठीक लगता है तो कीजिए, नहीं लगता तो आप अपनी मर्जी के मालिक हैं, जैसा आपको ठीक लगता है वो कर सकते हैं। अब आते हैं हम बीटीसी क्या करने वाला है। थोड़ा सा आपने देखा मार्केट में हल्की सी हरियाली है, ये क्या है, केवल आपको दाना डाला जा रहा है। कल एक मीटिंग है, उस मीटिंग के बारे में भी बताता हूं, लेकिन पहले बीटीसी जो अभी 20,600 पे चल रहा है, देखिए करीब 100 डॉलर बढ़ा हुआ है, वो सुबह से कल से जो है 20,500 के आसपास चल रहा था, अभी 20,600 चल रहा है। अब यहां क्या हो रहा है, यहां मोस्टली अभी जो है ज्यादा पोजीशन जो खुली हुई हैं वो शॉर्ट्स की खुली हुई हैं, क्योंकि सबको ये पता था कि ये जितने स्टेबल कॉइन्स हैं सब पर गाज गिरी हुई है, सबकी हालत खराब है। लेकिन हुआ क्या है, कल स्टेबल कॉइन्स ने अपने आप को रिकवर कर लिया और आज सुबह तक आते आते तो मामला बिल्कुल फिट सा ही हो गया। कोई भी स्टेबल कॉइन ऐसा नहीं लगता कि किसी के साथ कोई ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम अब है, लेकिन अब मामला स्टेबल कॉइन्स का तो लगता है मे बी क्लियर है, ज्यादा कुछ पैनिक होने वाला नहीं है। अब यहां क्या किया जाएगा, कल मीटिंग भी है, उसकी वजह से एक्सचेंज और वेल यहां गेम खेलेंगे। अब होगा क्या, जो शॉर्ट्स पोजीशन खुली हुई हैं उनको लिक्विडेट कराना है, और यहां ज्यादातर शॉर्ट्स पोजीशन ही क्यों, क्योंकि कल से जो चल रहा था पैनिक उसकी वजह से सबको ये लग रहा था अब तो मार्केट गया 18,000, अब तो गया 17,000, ये चल रहा था सब, तो इसलिए शॉर्ट्स खोल के बैठे थे। अब उनका काम तमाम तो करना ही है ना भाई, एक्सचेंज और वेल्स क्या हमारी मर्जी के लिए थोड़ी बैठे हैं, उनको तो ये पता है कि हमें कैसे खेलना है। एक्सचेंज को बहुत अच्छी तरह मालूम है कि भाई पोजीशंस किधर ज्यादा खुली हुई हैं, लॉन्ग में ज्यादा खुली हैं, शॉर्ट्स में ज्यादा खुली हैं, तो उनको ये काम तो करना ही है। तो आज देखना रात में ये काम वो कर देंगे, बहुत अच्छी तरह उनको ये चीज आती है। तो आज शॉर्ट्स वालों की लंका 100% लगनी है और लगनी शुरू हो भी गई है, ठीक है। और यहां एक चीज और भी है, क्योंकि यहां जो है बीटीसी का फंडिंग रेट भी काफी लो है। जब फंडिंग रेट लो होता है तो ऐसी पोजीशंस आती हैं, और यही वजह है कि शॉर्ट्स पोजीशन की आज लंका लगनी है। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी अब क्या होगा वो मार्केट में देखते हैं क्या होता है। लेकिन यह एक्सचेंज और वेल अपना पूरा काम करेंगी पूरी ईमानदारी के साथ। आपके साथ कोई गलत हो जाए तो कह नहीं सकते, लेकिन वो अपनी ईमानदारी के साथ पूरा काम जरूर करेंगी। अब आते हैं कि ये जो पैनिक चल रहा है, कल की जो मीटिंग होनी है उसमें क्या हो सकता है। वैसे तो देखिए मोस्टली जनता लगभग 68 से 70% जनता यही कह सोच के बैठी है कि पॉइंट फाइव बीसीएस बेसिस पर इनका इंटरेस्ट रेट रहेगा, लेकिन सरकार के सामने कुछ और ही कंडीशन है। सरकार अपनी तरफ से देखा जाए तो बहुत ही परेशान है। उसके लिए एक आंकड़ा देता हूं मैं आपको। अमेरिका के छोटे बड़े जो भी बैंक हैं जितने भी बैंक हैं उन सब की अगर देखी जाए तो 22 ट्रिलियन की देनदारी है। कितना? 22 ट्रिलियन। छोटे बड़े सभी बैंकों का एक आंकड़ा देता हूं, ठीक है। उनके पास है कितना, जो उनकी लिक्विडिटी अभी कितनी है उनके पास? टोटल बैंक्स की केवल 220 बिलियन, कहां तो 22 ट्रिलियन, और उनके पास है कितना? केवल 220 बिलियन। अब अंदाजा लगाइए कहां से आएगा बैंकों के पास इतना पैसा अगर वो सब टूट पड़ेंगे, भाई लाओ हमें पैसा दो हमारा, सारे बैंक अमेरिका के तबाह हो जाएंगे। देनदारी उनकी 22 ट्रिलियन की, और ये 22 ट्रिलियन उनके पास कहां आया? ये हम जैसे आप जैसे लोगों का जो पैसा बैंक में होता है ये वो पैसा है जो 22 ट्रिलियन में आपको बता रहा हूं सभी बैंकों का। ये किसका है? हमारा आपका, जो वहां अमेरिका के जो बासिंदे हैं उनका है, हमारा आपका तो नहीं है, लेकिन अमेरिका के जो बासिंदे हैं सब उन्होंने ही वहां अपना डिपॉजिट कराया है, या जो भी है उनकी एफडी है, जो जैसा भी है, लेकिन ये है तो उन्हीं का पैसा, बैंकों का उसमें कुछ नहीं है। और बैंकों के पास लिक्विडिटी के नाम पर केवल अभी 220 बिलियन डॉलर है, जो कहीं भी किसी भी एवरेज में नहीं आता है। तो यहां सरकार को देखिए सोचना जरूर पड़ेगा कि इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाए या नहीं बढ़ाया जाए। क्यों? इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ेगा तो ये जो बैंक जो रोज अब दिवालिया होने की बात आ रही है ना, ये और बढ़ सकती है। अमेरिका की जीडीपी ही आपकी जो है 25 ट्रिलियन की है, बैंकों की देनदारी है 22 ट्रिलियन, और अमेरिका की टोटल जीडीपी जिसे कहते हैं वो 25 ट्रिलियन के आसपास ही तो है। तो सारा तो उधार पे ही चल रहा है मामला भाई, अपनी जेब में क्या है? कुछ नहीं, सब उधार पे चल रहा है। तो ये है साहब कुछ वो हकीकत जो सरकार को कहीं ना कहीं ये इमरजेंसी मीटिंग करने पर मजबूर कर दी, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है। या तो बैंकों के पास इतनी लिक्विडिटी होती कि चलो कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत आया तो हम उसको अरेंज कर लेंगे, लेकिन 22 ट्रिलियन और 220 बिलियन कोई मैच नहीं है दूर दूर तक, कोई भी बैंक इसको कवर नहीं कर सकता। कुछ बड़े बड़े बैंक नामी गिरामी हो सकते हैं, वो अपने आप को सर्वाइव कर लें, लेकिन अगर कोई क्रंच आता है तो अमेरिका के लिए बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, क्योंकि ऐसे बैंकों का सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। इसलिए कहीं ना कहीं सरकार को यह सोचना पड़ेगा कि जो इंटरेस्ट रेट है वो अपना जो 0.25 चल रहा है वही रहने दें तो ज़्यादा अच्छा है। ये अगर उसको इंक्रीज करेंगे तो कहीं ना कहीं बैंकों के लिए समस्या और बढ़ती जाएगी। तो ये है कल की मीटिंग का कुछ वो हाल जो मैंने आपके सामने रखा है, जो दरवाजे बंद करके पावेल साहब करने वाले हैं। अब जो भी होगा वो कल देखेंगे, पावेल साहब क्या बोले, अंदर क्या हो रहा है वो भी निकल के आएगा। वो कहते हैं ना दीवारों के भी कान होते हैं। तो ये था कुछ आज की मार्केट का हाल। लेकिन आपको ये Bitgert का जो झुंझुना है इसको जरूर कमेंट करना है उनके Telegram पर ही, उनके Twitter पर भी, कि भाई लॉलीपॉप नहीं चाहिए। पहले आप वो जो एक सरप्राइज आपका चल रहा था जो आने वाला था वो अभी तक नहीं आया है, और टीयर 1 एक्सचेंज लिस्टिंग तो आप 6 महीने से गा रहे हो, वो कहां है? पहले आप वो दोनों चीजें दीजिए, उसके बाद ये 3 एक्सचेंज लिस्टिंग की बात बाद में करेंगे, पहले वो दीजिए। तो ये आपको कमेंट जरूर करना है। और एक जो मैंने दोपहर को वीडियो दिया था कि ईडी आपके दरवाजे पर आ सकती है क्या पुलिस के साथ, तो उसका वीडियो आपका कल आएगा, क्योंकि वो आज ही दे देता उसमें, लेकिन हुआ क्या, कुछ आधे वीडियो में कुछ वॉइस की प्रॉब्लम हो गई, तो मुझे इसलिए वो आधा पार्ट कट करना पड़ा, तो इसलिए वो वीडियो कहीं ना कहीं उसमें आधी जानकारी रह गई, तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं। लेकिन यह है कि मैं वो चीज़ आपकी कल जरूर दोपहर को ढाई बजे पूरी कर दूंगा, तो आप कल का वीडियो जरूर देखिएगा कि ईडी और पुलिस का क्या मैटर है, कि crypto में जो काम करेंगे क्या उनके दरवाजे पर पहुंचेगी क्या, उनसे कैसे बचा जा सकता है, तो वो आप कल ढाई बजे का वीडियो जरूर देखिए। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।